नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज है बॉलीवुड की सुप्रसिद्ध अदाकारा हिमानी शिवपुरी जी की जन्मदिन। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को हिमानी शिवपुरी जी तो याद ही होगा, जिन्होंने 80 और 90 के दशक में कई ऐसे फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं और बॉलीवुड को एक से एक हिट फिल्में दिए हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग हिमानी शिवपुरी जी की जन्मदिन स्पेशल में हिमानी शिवपुरी जी के बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हिमानी शिवपुरी जी ने फिल्मों के साथ साथ टीवी सीरियल से भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है। दिग्गज अभिनेत्रियों में उनका नाम शामिल है और उन्होंने अपने बेहतरीन अभिनय से लोगों का दिल जीत लिया है। और हिमानी शिवपुरी जी का जन्म 24 अक्टूबर 1960 को Dehradun में हुआ था। वे मशहूर लेखक डॉक्टर हरि भट्ट शैलेश की बेटी है और शुरुआत से उन्हें अभिनय का शौक था। अपनी प्रारंभिक पढ़ाई उन्होंने Dehradun से की, लेकिन बाद में उन्होंने National School of Drama में एडमिशन ले लिया। अपनी करियर की शुरुआत उन्होंने थिएटर से की थी और उसके बाद उन्होंने अब आएगा मज़ा फिल्म से इंडस्ट्री में कदम रखा और हिमानी जी ने कई दिग्गज कलाकारों के साथ काम किया है। उनकी कई ऐसे फिल्में हैं जो आज तक उनके शानदार और मज़ेदार अभिनय के लिए जानी जाती है, जिसमें से कुछ खास है Hum Aapke Hain Koun, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Deewana Mastana, Kuch Kuch Hota Hai और Kabhi Khushi Kabhie Gham. जी हाँ दोस्तों, उन्होंने बहुत सारे 80 और 90 के दशक के फिल्में हैं जिनमें काम किए हैं, जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और वैसे अपने अभिनय के लिए वह कई पुरस्कार अपने नाम कर चुकी है। और दोस्तों, एक बार अपनी बॉलीवुड की पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए उन्होंने सलमान खान साहब के साथ बीते कुछ अनुभवों को साझा करते हुए बताया कि Hum Aapke Hain Koun की शूटिंग के दौरान मज़ेदार किस्से हुए जो आज तक मुझे उस दिन की याद दिलाते हैं। हिमानी जी कहती है कि मुझे याद है कि फिल्म के सेट पर ही सलमान खान साहब से मिली थी। कलाकारों और क्रू का छोटा मोटा परिचय हुआ। हालांकि सलमान खान साहब सीन के कुछ देर पहले ही पहुंचे थे, जिस वजह से परिचय का मौका नहीं मिला। हुआ कुछ ऐसा कि हम शूटिंग कर रहे थे और सलमान खान साहब ने चाची जान कहकर बुलाया और अचानक से मुझे गोद में उठा लिया। इससे मैं चौंक गई थी क्योंकि यह स्क्रिप्ट का हिस्सा नहीं था और हैरानी वाली बात तो यह था कि हमारी पहली मुलाकात थी, लेकिन फिर भी मैंने चुप्पी तोड़ी और हंसी मजाक का माहौल बना रहा। और हिमानी जी ने बताया कि उन्होंने सलमान खान साहब के साथ कई ब्लॉकबस्टर फिल्में की है, जैसे कि Kuch Kuch Hota Hai, Biwi No.1, दुल्हन हम ले जाएंगे आदि फिल्मों में वे सलमान खान साहब के साथ दिखी है। और दोस्तों, अभिनेत्री के वर्क फंड के बारे में बात करें तो वे हप्पू की उल्टन पलटन में कटोरी अम्मा के किरदार में दिखी है और इस किरदार ने उन्हें मशहूर कर दिया। उन्होंने अपने करियर में काफ़ी सारे शो किए हैं और हिमानी का निभाया गया हर किरदार एक अमिट छाप छोड़ी है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने Hum Aapke Hain Koun फिल्म में इस तरह से चाची जान की किरदार निभाई जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। इसके साथ ही और सलमान खान साहब के ऐसे बहुत सारी फिल्में हैं जिनमें यादगार भूमिका निभाई जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे।
और आज है इस सुप्रसिद्ध अभिनेत्री की जन्मदिन, तो हम लोगों की तरफ से हिमानी जी को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और आप जहां भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।